नमस्कार दोस्तों, स्वागत है DailyStudy में। आज हम बिहार पुलिस के लिए इतिहास के 29 प्रश्न लेकर आया हूं जो पिछले वर्षों में बिहार पुलिस में काफ़ी बार पूछा गया है। दोस्तों आप सभी प्रश्नों को सॉल्व करते चलिएगा और वीडियो के अंत में आप ये बताइएगा कि आप इन 29 प्रश्नों में से आपको कितना मालूम था। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर, गौतम बुद्ध का जन्म स्थान किसके द्वारा अंकित किया जाता है? अशोक मौर्य का रुम्मिनदेई स्तंभ, मूर्ति, पीपल वृक्ष या फिर बौद्ध मठ। इसका सही जवाब क्या होगा? सोचिए, थोड़ा देर के लिए समय है आपके पास। तो यहाँ पे दोस्तों सही जवाब होगा गौतम बुद्ध का जन्म स्थान अशोक मौर्य का रुम्मिनदेई स्तंभ द्वारा अंकित किया जाता है। ऑप्शन ए सही जवाब है। दोस्तों यहाँ पर एक बात आपको ये याद रखना है कि गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। अच्छा, गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो ध्यान रखिएगा लुम्बिनी में। ओके, चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, बुद्ध किस वंश से संबंधित थे? ज्ञातक, मौर्य, शाक्य या फिर कुरु? तो यहाँ पे दोस्तों सही जवाब होगा बुद्ध शाक्य वंश से संबंधित थे। ऑप्शन सी सही जवाब है। अगला प्रश्न है, प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित की गई? वैशाली, कश्मीर, राजगृह, पाटलिपुत्र। तो यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन सी, प्रथम बौद्ध परिषद राजगृह में आयोजित की गई थी। अच्छा, ये किसके समय में प्रथम बौद्ध परिषद आयोजित की गई थी? तो ध्यान रखिएगा अजातशत्रु के समय में। और इस समय अध्यक्ष कौन थे? तो ध्यान रखिएगा महाकश्यप इस समय अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न है चौथा नंबर प्रश्न, पांचवी बौद्ध परिषद का आयोजन किसने किया था? अशोक, कनिष्क, हर्ष या फिर बिंदुसार? तो यहाँ पे दोस्तों सही जवाब होगा पांचवी बौद्ध परिषद का आयोजन हर्ष ने किया था। ऑप्शन सी सही जवाब है। और दोस्तों ये कहाँ में हुआ था पांचवी बौद्ध परिषद का आयोजन? तो ध्यान रखिएगा उत्तर प्रदेश के कन्नौज में। ओके, अगला प्रश्न है पांचवा नंबर, बुद्ध का अर्थ क्या है? ज्ञान प्राप्ति, धर्म प्रचारक, प्रतिभाशाली या फिर शक्तिशाली? तो दोस्तों सही जवाब होगा बुद्ध का अर्थ होता है ज्ञान प्राप्ति, ऑप्शन ए। दोस्तों सभी क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, कहीं भी आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और अपना स्कोर आप काउंट करते चलिएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आता हुआ छठा नंबर, निम्न में से बौद्ध साहित्य की पहचान कीजिए। त्रिपिटक, उपनिषद, अंग या फिर आरण्यक।
तो इसका सही जवाब होगा बौद्ध साहित्य की पहचान जो है इसमें होगा त्रिपिटक, ऑप्शन ए। काफी बार पूछा गया है, ये काफी इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है सात नंबर, बौद्ध धर्म ने समाज के दो वर्गों को अपने साथ जोड़कर एक महत्वपूर्ण प्रभाव छोड़ा, ये वर्ग कौन थे? वाणिक एवं पुरोहित, साहूकार एवं दास, योद्धा एवं व्यापारी या फिर स्त्रियां एवं शूद्र। ये प्रश्न भी काफी बार पिछले वर्षों में पूछा गया है। तो दोस्तों यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन डी, स्त्रियां एवं शूद्र, ऑप्शन डी सही जवाब है। अगला प्रश्न आठवां नंबर, बुद्ध ने अपना प्रथम प्रवचन कहाँ दिया था? गया, सारनाथ, पाटलिपुत्र या फिर वैशाली। इसका सही जवाब क्या होगा? बुद्ध ने अपना प्रथम प्रवचन कहाँ दिया था? तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, सारनाथ में। गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम प्रवचन सारनाथ में दिया था। अच्छा, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम प्रवचन सारनाथ में दिया था, लेकिन किस भाषा में दिया था यह प्रश्न पूछा जाता है। तो ध्यान रखिएगा, पाली भाषा में ये पहला प्रवचन दिए थे। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, बौद्ध धर्म निम्न में से किन मतों पर विश्वास करता है? ऑप्शन ए है दुनिया दुखों से भरी है, बी है लोगों को दुख उनकी इच्छाओं के कारण होते हैं, ऑप्शन सी यदि इच्छाओं पर काबू पा लिया जाए तो निर्वाण मिल जाएगा, या फिर ऑप्शन डी ईश्वर और आत्मा के अस्तित्व को स्वीकार करना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे सही जवाब होगा बौद्ध धर्म तीन मतों पर विश्वास करते हैं, जिनमें कि ऑप्शन ए है दुनिया दुखों से भरी है, ऑप्शन बी है लोगों को दुख उनकी इच्छाओं के कारण होते हैं, ऑप्शन सी होगा यदि इच्छाओं पर काबू पा लिया जाए तो निर्वाण मिल जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों सही जवाब होगा ऑप्शन ए, ऑप्शन बी और ऑप्शन सी, यानी कि सी नंबर ऑप्शन में आपको दिख रहा होगा ऑप्शन सी यहाँ पे सही जवाब है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, धातु से बने सिक्के सबसे पहले प्रकट हुए थे किसके काल में? काफी बार पूछा गया है दोस्तों, इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं। धातु से बने सिक्के सबसे पहले प्रकट हुए थे हड़प्पा काल में, उत्तर वैदिक काल में, बुद्ध के काल में या फिर मौर्यों के काल में। तो यहाँ पे दोस्तों सही जवाब होगा ऑप्शन सी, धातु के बने सिक्के सबसे पहले बुद्ध के काल में प्रकट हुए थे। अच्छा, आपको ये ध्यान रखना है कि धातु के बने सिक्कों को एक और नाम से जाना जाता था जिसे कहते थे पंचमार्क, ये भी आप ध्यान रखिएगा। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं, प्रारंभिक बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना किसमें की गई थी? प्राकृत पाठ, पाली पाठ, संस्कृत पाठ या फिर चित्रलेखीय पाठ।
तो यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन बी पाली पाठ। ऑप्शन बी सही जवाब है, प्रारंभिक बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना पाली पाठ में की गई थी। अगला प्रश्न है, आरंभिक बौद्ध साहित्य किस भाषा में रचे गए? आप इसे जरूर कर, कर लीजिएगा, पाली, संस्कृत, अरेमेइक या फिर प्राकृत। अभी अभी मैंने आपको बताया आरंभिक बौद्ध साहित्य पाली भाषा में रचे गए थे, लेकिन आपको यहाँ पर एक बात ध्यान रखना है कि बाद में बौद्ध साहित्य, ये बौद्ध साहित्य धर्म ग्रंथ जो है संस्कृत में भी लिखे गए थे। ओके, ये लेकिन बाद में हुए थे, पहले किस में थी? पाली भाषा में थी। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है तेरह नंबर, निम्न में से कौन सा एक भारत में उत्पन्न सबसे बाद वाला बौद्ध धर्म का ग्रंथ है? दिव्य वंदना, दोहाकोसा, वज्रछेदिका, वामसात पाकिस्नी। इनमें से सही जवाब क्या होगा? भारत में उत्पन्न सबसे बाद वाला बौद्ध धर्म का ग्रंथ है, तो यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन डी वामसात पाकिस्नी। ओके, ऑप्शन डी सही जवाब है। अगला प्रश्न है, बौद्ध धर्म में बुल का संबंध बुद्ध के जीवन की किस घटना के साथ है? काफी इंपॉर्टेंट है। बौद्ध धर्म में बुल का संबंध बुद्ध के जीवन की किस घटना से है? जन्म, महाभिनिष्क्रमण, प्रबोध, महापरिनिर्वाण। तो दोस्तों यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन ए, बौद्ध धर्म में बुल का संबंध जन्म से है। ओके, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न देखते हैं, पंद्रह नंबर है, बौद्ध को प्रबोध कहाँ प्राप्त हुआ था? सारनाथ, बोधगया, कपिलवस्तु या फिर राजगिरी। तो बौद्ध को प्रबोध प्राप्त हुआ था बोधगया में। ऑप्शन बी सही जवाब है। दोस्तों अगर आपको इस वीडियो में मज़ा आ रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को अभी तुरंत लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को आप कम से कम पाँच लोगों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा ताकि मैं मोटिवेट होकर आपके लिए वीडियो और लाता रहूं बिहार पुलिस से रिलेटेड। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सोलह, बौद्ध धर्म और संघ मिलकर क्या कहलाते हैं? ऑप्शन ए है त्रिरत्न, ऑप्शन बी त्रिवर्ग, ऑप्शन सी त्रिसर्ग, ऑप्शन डी त्रिमूर्ति। तो यहाँ पे दोस्तों सही जवाब होगा बौद्ध धर्म और संघ मिलकर त्रिरत्न कहलाते हैं, ऑप्शन ए। और त्रिरत्न को ही त्रिपिटक कहा जाता है, ये बात भी आप ध्यान रखेंगे। ओके, चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है ऑप्शन क्वेश्चन नंबर सत्रह, इच्छा सब कष्टों का कारण है, इसका प्रचार करने वाला धर्म कौन सा है? काफी महत्वपूर्ण है और बहुत आसान है क्योंकि मैं आपको पहले बता चुका हूं। इच्छा सब कष्टों का कारण है, इसका प्रचार करने वाला धर्म कौन सा है? बौद्ध धर्म, जैन धर्म, सिख धर्म या फिर हिंदू धर्म।
तो इसका सही जवाब होगा दोस्तों ऑप्शन ए बौद्ध धर्म। ऑप्शन ए सही जवाब है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न भी काफी इंपॉर्टेंट है, पिछले वर्षों में पूछा हुआ। बौद्धों के पवित्र अवशेषों पर निर्मित गुंबदाकार छत वाली अर्धगोलाकार संरचना को क्या कहते हैं? स्तूप, धर्मादेश, स्तंभ या फिर एकाश्मय। तो यहाँ पे दोस्तों सही जवाब होगा ऑप्शन ए स्तूप। ओके, अगला प्रश्न कर लेते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। निम्न में से कौन सा शासक बौद्ध का समकालीन था? दोस्तों यहाँ पे टाइपिंग एरर हो गई है, इनमें से कौन सा शासक बौद्ध का समकालीन नहीं था? बताना है कि इनमें से कौन सा शासक बौद्ध का समकालीन नहीं था। उदयन, बिंबिसार, अजातशत्रु या फिर महापद्मनंद। तो यहाँ पे दोस्तों सही जवाब होगा महापद्मनंद, ऑप्शन डी सही जवाब है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 20, बुद्ध की मृत्यु किस वर्ष में हुई? मैंने आपको पीछे बताया था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में बुद्ध की जन्म हुई थी, लेकिन अब आपको यहाँ बताना है कि बुद्ध की मृत्यु किस वर्ष में हुई। ऑप्शन ए है चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, चार सौ चार सौ अड़तीस ईसा पूर्व या फिर चार सौ तिरपन ईसा पूर्व या फिर ऑप्शन डी चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व। तो यहाँ पे दोस्तों सही जवाब होगा बौद्ध की मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था। अच्छा दोस्तों, यहाँ पे यह भी पूछा जाता है, काफ़ी पूछा जाता है कि बुद्ध की मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था, लेकिन कहाँ हुआ था? तो ध्यान रखिएगा बुद्ध की मृत्यु कुशीनगर में हुआ था। ओके, चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 21, कौन सा स्थान गौतम बुद्ध से संबंध नहीं है? सारनाथ, बोधगया, कुशीनगर या फिर पावापुरी। तो यहाँ पे दोस्तों सही जवाब होगा गौतम बुद्ध से संबंधित स्थान इसमें से नहीं होगा पावापुरी। क्यों? क्योंकि पावापुरी में महावीर स्वामी की मृत्यु हुई थी। ओके, ऑप्शन डी यहाँ पे सही जवाब है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 22, भारतीय इतिहास के निम्नलिखित युगों में से किसके दौरान क्षत्रिय एक विशिष्ट पहचान रखते थे? बुद्ध के युग में, मौर्य काल में, पश्च मौर्य काल में, गुप्त काल में। तो यहाँ पे सही जवाब होगा भारत भारतीय इतिहास के बुद्ध के युग में क्षत्रिय एक विशिष्ट पहचान रखते थे। ऑप्शन ए सही जवाब है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 23 है, काफी इंपॉर्टेंट है। महावीर कौन थे? इक्कीसवें तीर्थकार, चौबीसवें तीर्थकार, तेईसवें तीर्थकार या फिर बाईसवें तीर्थकार। तो इसका सही जवाब होगा दोस्तों महावीर थे चौबीसवें तीर्थकार। ऑप्शन बी सही जवाब है।
अगला प्रश्न करते हैं क्वेश्चन नंबर 24, भारत में जैन धर्म का संस्थापक कौन है? गौतम, महावीर, चंद्रगुप्त या फिर अशोक? जैन धर्म का संस्थापक इंडिया में कौन है? तो यहाँ पे दोस्तों सही जवाब होगा, क्या होगा सही जवाब? ऑप्शन बी, ओके, महावीर है जन्म धर, जैन धर्म का संस्थापक। और महावीर कौन थे? ये 24वें तीर्थकार थे, ये बात आप जरूर ध्यान रखेंगे। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 25, जैन धर्म का पहला तीर्थकार किसे माना जाता है? पार्श्वनाथ, महावीर स्वामी, ऋषभदेव या फिर अजीतनाथ? काफी इंपॉर्टेंट है, जैन धर्म का पहला तीर्थकार। तो दोस्तों यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन सी, ऋषभ देव को जैन धर्म का पहला तीर्थकार माना जाता है, ऑप्शन सी ऋषभ देव। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न करते हैं क्वेश्चन नंबर 26, वर्धमान महावीर ने परिनिर्वाण कहाँ प्राप्त किया? पावा, सारनाथ, वैशाली या फिर श्रवण बेलगोला? तो दोस्तों यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन ए, वर्धमान महावीर ने महापरिनिर्वाण पावा में प्राप्त किया था, ऑप्शन ए सही जवाब है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 27, जैन साहित्य को क्या कहते हैं? त्रिपिटक, वेद, आर्यसूत्र या फिर अंग? जैन साहित्य को क्या कहते हैं? तो यहाँ पर दोस्तों सही जवाब रहेगा जैन साहित्य को अंग कहते हैं, ऑप्शन डी। और ये ध्यान रखिएगा बौद्ध साहित्य को क्या कहते हैं? त्रिपिटक, ओके, लेकिन जैन साहित्य को कहते हैं अंग, ओके, यही दोनों में से एक को पूछता है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न करते हैं आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 28 है, प्राचीन भारत का प्रसिद्ध वह शासक कौन था जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म अपना लिया था? दोस्तों ये प्रश्न काफी बार पिछले वर्षों में पूछा गया है। समुद्रगुप्त ऑप्शन है, बिंदुसार, चंद्रगुप्त या फिर अशोक। तो दोस्तों यहाँ पे सही जवाब होगा प्राचीन भारत का प्रसिद्ध वह शासक था, कौन था? चंद्रगुप्त, ऑप्शन सी, जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म अपना लिया था। ओके, ऑप्शन सी सही जवाब है। आगे चलते हैं और आखिरी प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। और दोस्तों इस प्रश्न के बाद मैं आपसे एक क्यूज का प्रश्न करूंगा जिसका उत्तर आपको कमेंट करके बताना है, लेकिन ये 29 में से आप कितने प्रश्न कर पाएँ इसका आप स्कोर बताइएगा। प्रश्न है आपका आखिरी, दक्षिण भारत में प्रसिद्ध जैन केंद्र स्थित है? रामेश्वरम, कांची, मदुरई, श्रवणबेलगोला। दक्षिण भारत में जैन केंद्र कहाँ स्थित है? तो दोस्तों यहाँ पे सही जवाब होगा option D Shravanabelagola. Okay, option D यहाँ पे सही जवाब है। और ये श्रवणबेलगोला कहाँ है दोस्तों? ये कर्नाटक के मैसूर में है। ओके, दोस्तों अब बताइए आपने 29 में से कितने प्रश्न को कर पाए, इसका जवाब आप नीचे कमेंट में बताइएगा कि आपने 29 में से कितने प्रश्न को सही कर पाए। अब एक प्रश्न आपके लिए है, प्रश्न है आपके लिए, हेरोडेट हेरोडोटस को इनमें से क्या माना जाता है? इतिहास का जनक, भूगोल का जनक, राजनीति शास्त्र का जनक या फिर दर्शन शास्त्र का जनक? इसका सही जवाब आप नीचे कमेंट करके बताएंगे। तो दोस्तों ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पिछले वर्षों में बिहार पुलिस में काफ़ी बार पूछा गया था। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और कम से कम आप पाँच लोगों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। धोखा मत दीजिएगा दोस्तों, वीडियो को शेयर अवश्य कीजिएगा ताकि मैं नए वीडियो आपके लिए लेकर आऊँ। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और ये वीडियो आपको कैसा लगा आप ये भी कमेंट करके जरूर बताइएगा। और ज़्यादा वीडियो देखने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक को देख सकते हैं या फिर आप हमारे चैनल को विजिट कर सकते हैं। Thank you friends, thank you so much, bye bye, see you again the next video, bye bye.